हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। IRFC अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ओवरऑल सिनेरियो जो है वो बजट से पहले तक काफ़ी हद तक चेंज हो सकता है। उससे पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको क्वार्टर थ्री भी देखने को मिलेगा और यहाँ से अगर आप देखो तो बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें हो सकती हैं IRFC के अंदर। आज मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी बताने वाला हूँ जिसका फ़र्क तो पड़ा ही है, लेकिन मंडे से आपको उसका इम्पैक्ट इसके share price पे देखने को पड़ सकता है। और अगर हम यहाँ से देखें तो जानने का ट्राई करेंगे कि क्या क्वार्टर थ्री में आपको बोनस या डिविडेंड जैसी चीज़ें मिल सकती हैं या फिर नहीं। तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आपको पता ही है कि आज के दिन मार्केट में एक अच्छी खासी गिरावट का माहौल देखने को मिला। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सेंसेक्स में करीबन करीबन साढ़े चार सौ पाँच सौ पॉइंट की गिरावट थी। निफ्टी फिफ्टी में भी डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास की गिरावट, निफ्टी बैंक में तो और ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिली और निफ्टी मिड कैप में भी आपको दो सौ ढाई सौ पॉइंट के आसपास की गिरावट थी। अब अगर हम यहाँ पे बात करें कुछ रीजंस के बारे में तो मैंने प्रीवियस वीडियो में रीजंस बताए हैं। येस बैंक वाली वीडियो में मैंने रीजंस मेंशन कर दिए हैं कि आखिर इंडियन स्टॉक मार्केट में आज के दिन इतनी गिरावट क्यों ही, कल भी गिरावट का ही माहौल था, तो ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसके पीछे के कुछ रीजंस बेसिक निकल के आए हैं वो मैंने बता दिए हैं। तो इस वीडियो के बाद वो वीडियो आप चेकआउट कर लेना, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। वहीं कुछ स्टॉक्स जैसे कि एस्ट्रल, एमआरएफ, हेवेल्स और अमारा राजा आज के दिन के टॉप गेनर में शामिल हुए। वहीं LIC housing finance, Dabur India, PVR और टीसीएस जैसे स्टॉक आज के दिन के टॉप लूजर की लिस्ट में शामिल हुए, क्योंकि इनमें आज ओवरऑल मार्केट के कंपैरिजन में ज़्यादा गिरावट थी। अब यहाँ पे मैं आपको लेके चलता हूँ डायरेक्टली IRFC में कि हालचाल क्या रहा है। तो IRFC में पूरे दिन अगर आप देखोगे एक छोटी मोटी गिरावट का माहौल देखने को मिल रहा था, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो क्लोजिंग हुई वो आपको थोड़ी सी पॉजिटिव साइड पे देखने को मिली। ये एक अच्छी चीज़ निकल के आती है। कोई बहुत बड़ा यहाँ पे मूवमेंट नहीं आया, लेकिन पॉइंट वन फाइव परसेंट का जो ओवरऑल क्लोजिंग है वो आपको देखने को मिली अप साइड में, और बत्तीस रुपये अस्सी पैसे पर IRFC आज के दिन की क्लोजिंग देते हुए नजर आया। जबकि आज माहौल ओवरऑल मार्केट में भी गिरावट वाला ही था और IRFC में भी आपको थोड़ा बहुत गिरावट का ही माहौल देखने को मिल रहा था। पिछला एक महीना अगर आप देखोगे तो यहाँ पर रिटर्न्स नहीं मिले हैं, उसके पीछे के रीजंस मैं बहुत बारी अपनी वीडियोस में मेंशन कर चुका हूँ। लेकिन वहीं अगर हम बात करें पिछले छः महीने के बारे में तो करीबन पैंसठ परसेंट के आसपास के आपको एक बेहतरीन रिटर्न्स IRFC ने बनाकर दे दिए हैं, यानी कि ओवरऑल जो शॉर्ट टर्म की प्रोफाइलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी नज़र आती है। अब यहाँ पे मैं आगे इसको कंटिन्यू करने से पहले आरबीएनएल के बारे में भी थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि जो न्यूज़ है वो आरबीएनएल से भी पूरी तरीके से कनेक्टेड नज़र आती है। आप यहाँ पर देखो कि आरबीएनएल में भी आज करीबन करीबन आधे परसेंट का मूवमेंट देखने को मिला, करीबन बहत्तर रुपये चालीस पैसे पर शेयर की जो क्लोजिंग है वो आपको देखने को मिली है। यानी कि अगर हम यहाँ पे इसके भी छः महीने के रिटर्न्स देखें तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, यानी कि 136 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। तो आप यहाँ पे समझ पा रहे हो कि इस पर्टिकुलर स्टॉक ने कहाँ से कहाँ तक के रिटर्न्स पिछले छः महीने के अंदर बना दिए हैं। अब जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो ये है कि आरबीएनएल को एक बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे जो ऑर्डर है वो मिलते हुए नज़र आया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बताया गया है कि आरबीएनएल में जो ऑर्डर मिले हैं उसकी वजह से करीबन तीन परसेंट का मूवमेंट आया और पिछले छः महीने के अंदर 140 परसेंट के रिटर्न्स बन चुके हैं। आप यहाँ पे देखो जो रिसेंटली ऑर्डर मिला है वो करीबन एक सौ छियासठ करोड़ के आसपास का ऑर्डर है और ये जो ऑर्डर मिला है वो गुजरात मेट्रो की तरफ से आपको देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम बात करें एक जॉइंट वेंचर आपको रिसीव होते हुए नजर आया किसके बीच में, आरबीएनएल और आईएससी प्रोजेक्ट के बीच में। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें यानी कि डिज़ाइनिंग, सप्लाई, इंस्टॉलेशन, टेस्टिंग, ये सारी चीज़ें आपको आरबीएनएल कराते हुए नजर आएगा गुजरात मेट्रो के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा ऑर्डर है। इसका डायरेक्टली अगर आप देखो तो फ़ायदा तो मिला आरबीएनएल को, लेकिन इनडायरेक्टली अगर हम बात करें तो जैसे कि आपको पता ही है कि जो आईआरएफसी है उसका काम यहाँ पे फाइनेंसिंग प्रोवाइड कराना तो है ही, लेकिन साथ के साथ अगर आप देखोगे तो ये आरबीएनएल को भी एक बड़ी फाइनेंसिंग प्रोवाइड कराता है, जिससे अगर आप देखोगे यहाँ पे आपको मेंशन होते हुए नजर आ रहा है RVNL, Konkan railway corporation India, rail land development authority, RailTel corporation of India, Pipavav railway corporation of India, इन सबको आईआरएफसी जो है वो फाइनेंसिंग प्रोवाइड कराता है। तो इनको अगर ऑर्डर्स मिलेंगे, इन छोटी छोटी कंपनीज को भी ऑर्डर्स मिलेंगे, तो डायरेक्टली अगर आप देखोगे तो बेनिफिट जो है वो आईआरएफसी को ही मिलते हुए नजर आने वाला है। एक और रिपोर्ट पे मैं आपको लेके चलता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बताया गया है कि North East Frontier Railway investing heavily in the sport infrastructure across the North East India. यहाँ भी अगर आप देखोगे तो रेलवे की तरफ से एक बड़ा इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है, स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर में यहाँ पे फोकस करते हुए नजर आ रहे हैं। इसका भी अगर आप फ़ायदा देखोगे तो कहीं ना कहीं आपको आईआरएफसी को मिलते हुए नजर आएगा। जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर काम है रेलवे की तरफ से उसका फ़ायदा तो डायरेक्टली आपको आईआरएफसी में ही देखने को मिलने वाला है। मैं बहुत बारी आपको प्रीवियस वीडियोस में भी बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स बता चुका हूँ, बहुत सारे ये भी बता चुका हूँ कि कितनी फाइनेंसिंग कर चुकी है अभी तक, क्या टारगेट है इस फाइनेंशियल ईयर के कितने टारगेट निकल के आते हैं। तो ये सारी चीज़ों से डायरेक्टली पता चलता है कि आईआरएफसी के पास बिजनेस की कोई भी कमी नज़र नहीं आती। अब जैसे कि एक और हम यहाँ पे न्यूज़ पर बात करें तो आप देखो, CORE electrifies more railway route country wide. यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बताया गया है कि पूरी तरीके से जो रेलवे है उसको इको फ्रेंडली बनाने की तैयारी करी जा रही है, ग्रीन रेलवे बनाने की तैयारी करी जा रही है, जिसका अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कोर यानी कि central organisation for railway electrification ये काम करते हुए नजर आ रहा है हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन अचीव करने में। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये इलेक्ट्रिफिकेशन वाली बात निकल के आती है, या फिर हम बात करते हैं कि 2030 तक जो ग्रीन रेलवेज का पूरी तरीके से फोकस किया जा रहा है, तो वो भी एक बड़ा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि वहाँ भी अगर आप देखोगे तो चीज़ें कुछ ऐसी ही नज़र आ रही हैं जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद नज़र आती है रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स के लिए। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें कि 2023 में कौन-कौन से सेक्टर्स जो है वो एक बहुत तगड़े रिटर्न्स दे सकता है, तो अमित नाडेकर की तरफ से मानना है, इन्होंने ईटी मार्केट स्मार्ट टॉक में बताया है कि रेलवेज और एफएमसीजी ये दो सेक्टर ऐसे हैं जो कि यहाँ से 2023 में बहुत ही तगड़े रिटर्न्स बना सकते हैं। अब रेलवेज़ का तो मैं बहुत बारी आपको बता चुका हूँ रीज़न क्या निकल के आ रहा है, इतनी सारी न्यूज़ मैंने आपको डेली बताई है, साथ के साथ जो बजट में चीज़ें होने वाली हैं वो भी एक बड़ा फैक्टर क्रिएट करती है रेलवे में बड़ी रैली के लिए। साथ के साथ हम यहाँ पे एफएमसीजी को भी टारगेट करके चल सकते हैं, ऐसा यहाँ पे अमित नाडेकर का मानना है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको देख के चलनी पड़ेगी कि कौन-कौन से सेक्टर को आप कंसीडर करके चल सकते हो, क्योंकि IT sector जैसे हो गया तो IT sector में थोड़ी सी दिक्कत अभी भी नज़र आने वाली है इस साल भी, जो कि मैंने कल की विप्रो वाली वीडियो में आपको पूरी तरीके से बताया है कि क्या-क्या रीजंस हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको कंसीडर करके चलनी पड़ेगी। क्वार्टर थ्री एक अच्छा खासा बन सकता है, क्योंकि इस बारी सबसे ज़्यादा डिविडेंड आईआरएफसी ने सेंट्रल को पे किया है और इस बारी चांसेस हैं कि आपको एक अच्छा डिविडेंड फिर से कंपनी प्रोवाइड करा दे। तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।